बिहार में जो भी अपराधी है, जिनका भी मनोबल बढ़ा है, उसमें थोड़ा सा कमी आए ताकि बिहार के अवाम है शांतिपूर्ण जी सके। जब गण ही सुरक्षित नहीं है तो फिर तंत्र की क्या बात कही जाए।
हम्म।
तंत्र जो है अफसरशाही और हिटलरशाही के रूप में खड़ा है और आने वाला समय में भारत के किसान भाई लोग एक दिन सरकार को उखाड़ फेंकने का काम करेंगे।
यानी यानी नमस्कार, आप देख रहे हैं LiveCities और आपके साथ मैं हूं वसीम खान। 26 जनवरी गणतंत्र दिवस का त्यौहार पूरे देश भर में हर्षोल्लास के साथ बनाया जा रहा था, पर देश की राजधानी दिल्ली में जो माहौल थे वो तनावपूर्ण थे। तनावपूर्ण माहौल बनने का कारण था कि किसान जो लगातार प्रदर्शन कर रहे थे अपनी मांगों को लेकर, वो ट्रैक्टर परेड उन्होंने निकाला और लाल किले पर चढ़ाव किया और संगठन का झंडा भी फहराया। इन तमाम मुद्दों पर हमारे साथ बातचीत करने के लिए RLSP के प्रवक्ता धीरज सिंह कुशवाहा जी हैं। कैसे देख रहे हैं पूरे घटनाक्रम को सर? किसान जो लगातार प्रदर्शन कर रहे हैं, उन्होंने लाल किले पर चढ़ाव किया और संगठन का झंडा भी फहरा दिया, वो भी गणतंत्र दिवस के महापर्व पर।
देखिए वसीम जी, जो किसान भाइयों द्वारा जो ट्रैक्टर परेड कराया जा रहा था उसमें कुछ असामाजिक तत्व के लोग घुसे थे, इससे इनकार नहीं किया जा सकता है।
हम्म हम्म हम्म
लेकिन साथ ही आप देखे होंगे कि यूपी के बॉर्डर पर, हरियाणा के बॉर्डर पर, दिल्ली के तमाम बॉर्डरों पर किसान भाई लोग आंदोलन कर रहे हैं करीब महीने दिनों से, शांतिपूर्ण चल भी रहा है।
हम्म हम्म हम्म
लेकिन इस पर मैं चाहता हूं कि यूपी के सरकार, दिल्ली सरकार, भारत सरकार इस पर जो भी इस घटना में शामिल लोग हैं इसको चिन्हित करें और उसको कड़ी से कड़ी सजा देने का काम करें।
हम्म हम्म
बातें करने से नहीं होगा। हमारा देश जो है कृषि प्रधान देश है। जिस समय सरकार बनाना था उस समय कहते थे कि अच्छे दिन आने वाले हैं। क्या यही अच्छे दिन हैं कि भारत के किसान लोग सड़कों पर आ गए?
हम्म
अभी हम लोगों ने कल गणतंत्र दिवस मनाने का काम किया।
हम्म
जब गण ही सुरक्षित नहीं है तो फिर तंत्र की क्या बात कही जाए।
हम्म
तंत्र जो है अफसरशाही और हिटलरशाही के रूप में खड़ा है और आने वाला समय में भारत के किसान भाई लोग एक दिन सरकार को उखाड़ फेंकने का काम करेंगे।
यानी यानी धीरज जी, आप ये कहना चाह रहे हैं कि लाल किले पर जिसने चढ़ाव किया वो किसान नहीं थे?
बिल्कुल, आप देखे होंगे सरकार के पास सारी व्यवस्थाएं हैं, उसको चिन्हित करें और जो लोग गलत काम किए हैं उसको चिन्हित करके कड़ी से कड़ी सजा देना चाहिए कि ताकि फिर इस तरह से कोई नहीं कर सके, झंडा नहीं फहरा, फहरा सके। क्योंकि देश हमारा पहले है। राष्ट्रीय लोक समता पार्टी पहले देश को मानती है, फिर उसके बाद कोई और है। लेकिन आप देख रहे होंगे कि अभी जो हुआ है इसको सब चीज़ों को पीछे छोड़ते हुए भारत सरकार को इस बिल को वापस लेते हुए किसानों से माफ़ी मांगना चाहिए।
जब देश में किसान ही नहीं रहेंगे, लोग ही नहीं रहेंगे, तो फिर इक्कीस दिन के लिए सरकार है।
अब बिहार बिहार की अभी जो मौजूदा हालात है उस पर बात करते हैं। बीजेपी के प्रवक्ता को गोली मारा गया है सर, और बीते कुछ दिनों की अगर बात करें तो बिहार में बेशक जो आपराधिक घटनाएं हैं वो पनपी, कैसे देख?
आप देखे होंगे वसीम जी कि कुछ दिन पहले इंडिगो स्टेशन मैनेजर की हत्या कर दी गई थी, करीब पंद्रह दिन बीत गए, अभी तक कोई सुराग पुलिस को नहीं मिला और सरकार लगी है इसको लिपापोती करने में।
हम्म। हम्म।
जाके बीजेपी से पूछिए तो बीजेपी कहते हैं कि माननीय नीतीश कुमार जी इसके लिए जिम्मेवार है, लेकिन जहाँ तक मैं समझता हूँ और बिहार की जनता है, एनडीए को बहुमत दिया है और सरकार बनी भी है और चल भी रही है, तो पाला झाड़ने से नहीं होगा।
हम्म।
आज देखिए बीजेपी के प्रवक्ता हैं और कदावर नेता हैं, इनको गोली मारा गया है। जब अपने भी बात आती है तो फिर बयान अलग अलग लोग तरह से देने लगते हैं। मैं ये समझता हूँ कि बीजेपी और जो जदयू के सुप्रीमो हैं और बिहार के मुख्यमंत्री जी हैं, इनको विशेष रूप से इस पर कड़ा एक्शन लेना चाहिए और अधिकारियों को छूट देना चाहिए कि बिहार में जो भी अपराधी है, जिनका भी मनोबल बढ़ा है, उसमें थोड़ा सा कमी आए, ताकि बिहार के अवाम है शांतिपूर्ण जी सके, चैन से जी सके। और राष्ट्रीय लोक समता पार्टी शुरू से बिहार की 12 करोड़ की जनता के लिए आवाज़ उठाने का काम की है और आवाज़ उठाते रहेगी। और हम लोग फरवरी महीने में पूरे बिहार के तमाम जिलों, प्रखंडों और पंचायतों में जाने का काम करेंगे और इस काला कानून जो देश के लिए धब्बा है, इसको घर घर जाकर किसानों को बताने का काम करेंगे कि ये कानून से क्या-क्या नुकसान हो सकता है किसानों को, ताकि ये लोग भी शांतिपूर्ण सरकार के प्रति अपना प्रदर्शन जारी रखें।
लगातार देश और बिहार की सियासत गर्माती ही जा रही है और हम, हम तमाम तस्वीर लगातार अपडेट भी कर रहे हैं। खैर, LiveCities के साथ बने रहें। हमारे चैनल को अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत सब्सक्राइब कर लें, साथ साथ हमारे Facebook पेज को भी लाइक कर लें। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।